गाइस, गर्मियाँ आ गई है और आप में से ज़्यादातर लोग कूलर यूज़ करते हैं। अब बात आती है कूलर में जो कूलिंग मीडिया है, ये जो पेड्स हैं वो कौन से यूज़ करने चाहिए, किस कंडीशन में कौन से पेड्स आपको अपने कूलर में लगाने चाहिए। ये honeycomb pad जो कि मधुमक्खी के छाते की तरह होता है, या फिर ये woodwool pads जिसे कि घास भी कहा जाता है। सेकंड पॉइंट कि इन दोनों पेड्स में से कौन ज़्यादा कूलिंग देता है। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिससे कि आप खुद ही समझ पाए कि आपको कौन सा पेड अपने कूलर में यूज़ करना चाहिए, और फिर हम करेंगे एक छोटा सा कंपैरिजन। चलिए आगे बढ़ते हैं और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। woodwool pads की प्राइस होती है लगभग 100 टू 150 और ये एक सीज़न लगभग आराम से चल जाते हैं। अब यही honeycomb pads की प्राइस होती है थाउजेंड रुपीज़ से ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ तक और ये लगभग पाँच से छः साल तक चल जाते हैं। एंड गाइस, क्योंकि ये पेड मैंने डायरेक्ट कूलर में से निकाला है और वापस कूलर में ही लगाना है, इसलिए मैं पेड को बाहर नहीं निकाल रहा हूँ, क्योंकि बिना बाहर निकाले भी हमारा काम हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, honeycomb pads में क्योंकि स्पेस ज़्यादा होती है तो डस्ट इसमें आसानी से नहीं रुक पाती और वो पानी के साथ ही बह जाती है, जिससे कि कूलर के बाहर की एयर जब अंदर आती है तो कोई रुकावट नहीं होती। पर woodwool pads में ऐसा नहीं है, इसमें स्पेस कम होता है और कुछ टाइम के बाद डस्ट की एक दीवार बन जाती है, एक परत बन जाती है, जिससे कि एयर कम आती है और कूलिंग भी कम हो जाती है। अगर आपको कूलर किसी डस्ट वाले एरिया में लगाना है जहां धूल मिट्टी ज़्यादा होती हो तो आपको honeycomb pads ही यूज़ करने चाहिए, और अगर डस्ट ज़्यादा ना होती हो तो आपको wood wool pads यूज़ करने चाहिए। एंड गाइस, अगर आप ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर पानी में फ्लोराइड ज़्यादा हो, या फिर आप अपने कूलर में जो पानी यूज़ करते हैं उसमें फ्लोराइड की मात्रा ज़्यादा हो, तो इस कंडीशन में आपको honeycomb pads यूज़ नहीं करने चाहिए, आपको wood wool pads यूज़ करने चाहिए, क्योंकि honeycomb pads फ्लोराइड की वजह से ज़्यादा दिन तक नहीं चलेंगे और जल्दी ही ख़राब हो जाएंगे और फिर आपको जल्दी ही उन्हें फिर से चेंज करना पड़ेगा। एंड गाइस, जब भी आप honeycomb pads परचेस करें तो ये ध्यान रहे कि इसकी मोटाई ज़्यादा हो, क्योंकि जितनी ज़्यादा मोटाई होगी उतनी ही ज़्यादा ये कूलिंग दे पाएगा। तो कुछ बेस्ट पेड्स हमने आपके लिए चूज़ किए हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां से आप इजीली बेस्ट पेड्स परचेस कर सकते हैं। अब हम करते हैं एक छोटा सा कंपैरिजन कि कौन से पेड्स ज़्यादा कूलिंग देते हैं। तो हमने ये दो कूलर्स लिए हैं जिनकी एयर डिलीवरी लगभग सेम है। तो इन दोनों कूलर्स और इस thermometer की मदद से हम कंपेयर करेंगे कि कौन से पेड्स ज़्यादा कूलिंग देते हैं। सबसे पहले हम इस कूलर में honeycomb pads लगा देते हैं और इसे ऑन कर देते हैं। अब लगाते हैं हमारा ये thermometer इस कूलर से निकलने वाली हवा का टेम्परेचर चेक करने के लिए। और थोड़ी देर के बाद जब हम इसे चेक करते हैं तो रिजल्ट आता है 94.7 फ़ारेनहाइट, जिसे कि अगर हम सेल्सियस में कन्वर्ट करें तो होता है 34.8 डिग्री सेल्सियस। अब चेक करते हैं हमारा दूसरा कूलर जिसकी एयर डिलीवरी लगभग पहले वाले कूलर के बराबर ही है। अब इसमें हम ये wood wool pads लगा देते हैं और हमें एक ही कूलर में दोनों पेड्स चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, इन दोनों कूलर्स की एयर डिलीवरी सेम होने की वजह से। अब लगाते हैं हमारा thermometer.
थोड़ी देर के बाद जब हम इसे चेक करते हैं तो फाइनली रिजल्ट आया है 90.4 फ़ारेनहाइट, जिसे कि अगर हम सेल्सियस में कन्वर्ट करें तो होता है 32.4 सेल्सियस। तो देखा गाइस, यहाँ पर wood wool pad से ज़्यादा कूलिंग देते हैं compare to honeycomb pads, but अगर आप एक अच्छी मोटाई का honeycomb pad यूज़ करते हैं तो वो आपको थोड़ी ज़्यादा कूलिंग दे सकता है। और honeycomb pad आप अपने नॉर्मल कूलर में कैसे लगा सकते हैं, ये अगर आपको नहीं आता तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कमेंट हुई तो हम आपको नॉर्मल कूलर में honeycomb pads लगाना भी बता देंगे। तो आपको बेस्ट पैड्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और साथ ही आपको other social link भी मिलेंगे जहां पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, like Facebook, Twitter, Instagram, Telegram. I hope आपकी इस वीडियो से काफ़ी हेल्प हुई होगी और आपकी कन्फ्यूज़न दूर हो चुकी होगी। So guys, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।